उज्जवल गुप्ता जी प्रश्न कर रहे हैं, कुंभ मेला क्यों लगता है? उज्जवल जी बड़ा सुंदर प्रश्न है, कुंभ मेला क्यों लगता है? जब समुद्र मंथन हुआ, समुद्र मंथन से अमृत निकला, तब उस अमृत के लिए देवासुर संग्राम हुआ। तब कहा जाता है कि देवासुर संग्राम में छीना झपटी में उस अमृत से कुछ बूंद पृथ्वी लोक पर गिर पड़ी। कहाँ कहाँ? अमृत की कुछ बूंदें प्रयागराज में गिरी तो वहाँ कुंभ लगता है, कुछ बूंदें हरिद्वार में गिरी वहाँ कुंभ लगता है, कुछ बूंदें उज्जैन में गिरी वहाँ कुंभ लगता है, और कुछ बूंदें नासिक में जाकर गिरी तो नासिक में कुंभ का मेला लगता है। वो अमृत हर बारह वर्ष में एक कुंभ आता है। हुँ? तो हर बारह वर्ष में कहते हैं विद्वज्जन की एक अमृत प्रकट होता है। और सीधी बात यह है कि इसी बहाने हम तीर्थों का दर्शन कर लेते हैं, कुछ दान पुण्य कर लेते हैं। हाँ, आध्यात्म विषय तो यही है कि अमृत की बूंदें निकली और हम सभी नहाते हैं तो हमारे भीतर के भी पाप धुल जाते हैं और हमारी भक्ति, हमारा ज्ञान अमर होता है। तो हम स्नान करते हैं, पुण्य की प्राप्ति होती है। पाप तो हम दिन भर करते हैं, चौबीसों घंटे करते हैं। पुण्य के लिए कभी-कभी अवसर आता है तो कर लेना चाहिए। हाँ, इसलिए ये कुंभ है और लोगों को जाना चाहिए, सबके कल्याण के लिए ये है।